नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि हिमाचल प्रदेश में जो है व्यक्ति का जो है मर्डर हुआ है, तो कहाँ की न्यूज़ है पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। ले चलता हूँ मैं वीडियो की ओर। तो देख सकते हैं आपके सामने जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है कि ग्रामीण की तेजधार हथियार से हत्या, एक आरोपी धरा, दूसरे की तलाश जारी, देहा में अंजाम दी वारदात। तो हिमाचल प्रदेश के पुलिस थाना देहा के तहत कलगांव के बस स्टैंड के पास गत मंगलवार देर रात तेजधार हथियार से हमला कर एक व्यक्ति की हत्या करने का मामला सामने आया है। हत्या की वारदात से क्षेत्र के लोगों में दहशत का माहौल बना हुआ है। मृतक के परिजनों ने गांव के दो लोगों पर हत्या का संदेह जताया है। मृतक की पहचान रमेश गास्टा निवासी गांव कलगांव तहसील ठियोग शिमला के रूप में हुई है। वहीं पुलिस ने मृतक के शव को कब्जे में लेकर जो है पोस्टमार्टम के लिए भेज आईजीएमसी भेज दिया है। पुलिस ने परिजनों की शिकायत के आधार पर हत्या का मामला दर्ज कर आगामी कार्रवाई शुरू कर दी है। वहीं पुलिस ने आरोपियों की धरपकड़ जगह जगह नाकेबंदी कर दी है। पुलिस ने हत्या के आरोप में एक को गिरफ्तार कर लिया है, जबकि एक मुख्य आरोपी अभी तक पुलिस की पकड़ में नहीं आया है। जानकारी के अनुसार सुदेश पुत्र रमेश गास्टा निवासी गांव कलगांव तहसील ठियोग शिमला ने पुलिस को दी शिकायत में बताया कि 22 दिसंबर को करीब रात साढ़े बारह बजे जब वह अपने घर पर थे तो उनकी मां रामेश्वरी देवी ने बताया कि कलगांव बस स्टैंड पर किसी ने उनके पिता की हत्या कर दी है। शिकायतकर्ता ने बताया कि वह मौके पर पहुंचा तो देखा कि उसके पिता की गर्दन पर किसी तेजधार हथियार से हमला कर उसकी हत्या कर दी गई है। मृतक के परिजनों ने गांव के दो लोगों पर हत्या का संदेह जताया है, क्योंकि शाम को ये दोनों लोग उसके पिता के साथ थे। उधर एसपी की कार्यकारी कार्यकारी एसपी साक्षी शर्मा साक्षी वर्मा का कहना है कि पुलिस ने जो है मृतक के शव को कब्जे में लेकर आगामी कार्रवाई जो है शुरू कर दी है। तो दोस्तों, ये थी ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट शिमला से। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।